हेलो मित्रों, नमस्कार। मैं डीपीआर आपका इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं फ्रेंड्स। तो आज हमारी वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो मित्रों, यहाँ पर कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो कि यहाँ डिफेंस पेंशनर को ज़रूर ही मालूम होने चाहिए, जिनसे वो आने वाले भविष्य में कुछ परेशानियों से बच जाएंगे और उन्हें लाभ भी होगा। तो सबसे पहला प्रश्न है कि क्या ई सी एच की सुविधा फ्री है? क्या ई सी एच एस की सुविधा फ्री है? तो जी नहीं, यहाँ पर इस ई सी एच एस की सुविधा लेने के लिए पेंशनर को वन टाइम कंट्रीब्यूशन देना पड़ता है, वो भी अपनी रैंक के अनुसार। तो जैसा कि मैं आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, यहाँ पर रिक्रूटमेंट टू हवलदार के लिए यहाँ पर equivalent in the navy and air force के लिए तीस हज़ार रुपये यहाँ जनरल वार्ड के लिए देने होते हैं। एंड यहाँ पर नायक सूबेदार, सूबेदार साहब और सूबेदार मेजर और या नेवी एंड एयरफोर्स के लिए भी ये इक्विवेलेंट है। तो यहाँ सड़सठ हज़ार रुपये उनको सेमी प्राइवेट के लिए देने पड़ते हैं। और जो ऑल ऑफिसर्स हैं उनको यहाँ पर एक लाख बीस हज़ार रुपये देने पड़ते हैं, जो कि यहाँ पर एकदम प्राइवेट वार्ड के लिए होते हैं ये। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मैंने कभी भी ई सी एच एस कार्ड नहीं बनवाया है, क्या मैं कार्ड अप्लाई कर सकता हूँ? हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कभी भी अपना एफ एम ए जो बंद करके वहाँ पर जो allowance मिलता है मेडिकल का, उसको हम कार्ड में कन्वर्ट करा सकते हैं। और आजकल तो आप बिल्कुल प्राइवेट, मतलब कहना चाहिए कि घर बैठे ही उसको बना सकते हो, लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको मिलिट्री रिसीवेबल ऑर्डर के माध्यम से वन टाइम कंट्रीब्यूशन पे करना होगा और यहाँ पर बैंक जाकर आपको एफ एम ए बंद कराना होगा पहले, फिर आप उसके बाद यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक लेटर लिखना होगा बैंक में जाकर कि मैं अपना लेना लेने एफ एम ए को बंद करना चाहता हूँ, वहाँ से बंद हो जाएगा। फिर इसके बाद फीस जमा होगी, फीस जमा होने के बाद फिर आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो कार्ड बन जाएगा। एम आर ओ का जो फॉर्मेट है, जो कैसे भरते हैं उसको वो नीचे दिया हुआ है। इस तरीके से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। पैसा भर लेते हैं, यहाँ पर उनकी रैंक एंड नाम आ जाता है, ये एक सैंपल है। और यहाँ पर बैंक की सील वगैरह आ जाती है, ये सारा कुछ यहाँ पर फिल होता है। एस बी आई यहाँ पर बैंक का रेफरेंस आ जाता है और P C D A, S C D A, ऐसे करके यहाँ पर ये सारी चीज़ यहाँ पर आ जाती है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा नेक्स्ट प्रश्न है कि मैं ई सी एच एस की सुविधा ले रहा हूँ, लेकिन क्या मैं एफ एम ए ले सकता हूँ? बिल्कुल ले सकते हैं। हाँ, यदि उस क्षेत्र में जो एफ एम जिसमें आप ई सी एच एस की सुविधा ले रखी है और वो मिल नहीं रही मैं, और वहाँ तक आप संभव नहीं है कि आप सेंटर तक जा पाएँ, तो आपको वो जो है आ, मतलब उस कंडीशन में आप एफ एम ए ले सकते हो। यदि आप वहाँ पर आ, आपकी सुविधा, आपके एरिया में वहाँ पर वो सुविधा उपलब्ध नहीं है तो। लेकिन इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, हेल्पलाइन जो सेंटर है उसमें जाना होगा और वहाँ बात करनी होगी। वहाँ से फिर वो क्या होगा, वो उसको बंद कर देंगे, जो कार्ड है उसको पॉज कर देंगे और पॉज करने के बाद रोक देंगे, मतलब फिर उसको एफ एम ए में वो, वो आपको मिलना शुरू हो जाएगा।
तो मैं तो यहाँ पर क्या सी डी एस से अब पाँच लाख से ऊपर कार ले सकते हैं? हाँ ले सकते हैं। जैसा कि आपको पता है, एक रिवाइज टेबल यहाँ पर जारी हुआ है तो C D S raise purchase limit for the new cars तो जो पहले छः लाख की थी तो पहले भी ले सकते थे, अब तो आठ लाख तक ले सकते हो। जे सी ओज यहाँ पर दस लाख तक ले सकते हो, ऑफिसर बीस लाख तक ले सकते हैं। कैंटीन में भी सामान आप एक महीने का एक्स्ट्रा ले सकते हो, लिक्वर भी ले सकते हो, ग्रोसरी भी ले सकते हो। से, से, सेवानिवृत्ति सरकार के pension मामले को शुरू करने के लिए कौन जिम्मेदार है? आ, मतलब सर्वेंट बोले तो जो भी हैं कर्मचारी या फिर कार्यालय। तो तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, प्रमुख सेवानिवृत्त सरकारी कर्मचारी के pension मामलों को शुरू करने के लिए जिम्मेदार है हेडक्वार्टर। वह समय सीमा के संबंध में लागू नियमों के प्रावधानों के संदर्भ में pension कागजात तैयार करने का कार्य करता है। उसे अधिवार्षिकता की तारीख से दो साल पहले pension कागजात तैयार करना होगा और सरकार को सरकार की सेवानिवृत्ति की तारीख से आठ महीने पहले pension कागजात को पूरा करना होगा। जैसा कि अभी यहाँ पर ये एक नया नियम यहाँ पर ये आ रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ना हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्या सरकार ने जवानों की सभी मांगों को मान लिया है? तो जी नहीं, ऐसा नहीं है। सरकार ने अभी यहाँ पर प्रतीक्षा हो रही है कि सरकार कब हमारी मांगों को मानेगी। और क्या मैं अपना खाता समान ब्रांच में दूसरे स्टेट में ट्रांसफ़र कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकते हो, लेकिन आपको क्या करना पड़ेगा, बैंक में जाके एक खाता ट्रांसफ़र करने का फॉर्म फिल करना होगा और फिर वही फॉर्म उस वहाँ से स्लिप लेके जहाँ आप ट्रांसफ़र कराएँ उस बैंक में जाना होगा आपको, तो हो जाएगा। अब आ, अब यहाँ पर एक प्रश्न बनता है कि जेसीयूज कोर्ट ऑफ इंक्वायरी कैसे कर सकते हैं? तो देखिए कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पर एक लेटर है, personal attention to the A C D A. तो यहाँ पर एक लेटर प्राप्त है हमें, उसमें रिप्लाई मिला है <clears throat> कि कैसे कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर इस लेटर में साफ साफ लिखा हुआ है, under the provision of the subsection 12 and the 30 uh, section 3 of the Army Act, uh, junior commissions officers are commissions and gazetted officer according the under provisions of the section 10 and the Army Act 1950 and regulation 151 regulation for the Army uh, 1987 commission as JCOs and the warrant for the are granted by the president as rule the 177 of the Army Rules 1954 JCOs and the provide of the Court of Inquiry। देखिए यहाँ पर माननीय राष्ट्रपति जी ने यह पहले से ही प्रदत्त कर रखा है जेसीओज को कि आप लोग यहाँ पर जो जूनियर कमीशन ऑफिसर हैं वो गजेटेड ऑफिसर के बराबर हक रखते हैं। कैसे रखते हैं, उन्होंने यहाँ पर सारी कुछ बता भी दिया बात के जैसे जो जे हैं वो भी यहाँ पर देखिए junior commission officers are officer. अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर पेमेंट में ऑफिसर नहीं है ये, और या कहना चाहिए कि एक तरीके से जो एक रैंक होती है ऑफिसर की, रेस्पेक्टेबल रैंक होती है, उसके भी लिए काबिल नहीं है। बस केवल जो सिग्नेचर होते हैं, सिग्नेचर ही होती हैं जो वहाँ पर अटेस्टेड होता है कोई भी डॉक्यूमेंट, तो उसको कर सकते हैं। पेमेंट में भी नहीं है ना, वहाँ पर एक स्टेज देखी जाती है रेस्पेक्टेबल जो होता है वो भी इतना नहीं है। बट हाँ, एक काम करने के लिए उन्होंने एक ग्रांटेड दे दिया है कि हाँ आप भी यहाँ पर कागज़ अटेस्ट कर सकते हो। तो ऐसा इसमें कुछ ज़्यादा खुश होने की बात नहीं है, वो तो एक काम और एक्स्ट्रा हो गया कि लो आप इस काम को भी करिए, मतलब एक दे दिया एक ठप्पा कि भाई लो आप भी ऑफिसर हैं और इस काम को और कर दीजिए, बढ़ा बढ़ गया काम। तो फ्रेंड्स यहाँ पर चलते हैं आगे। हेडक्वार्टर से एक लेटर मिला है एयर हेडक्वार्टर से, उसने माना है कि हाँ यहाँ पर OROP-2 में गलतियाँ हुई हैं और, और इनको दूर करने का ज़िम्मा हेडक्वार्टर का नहीं है। उसको अगर दूर करना है तो फिर उसके लिए आपको यहाँ पर ये जो पार्ट है वो CGDA और PCDA का है, हमारा नहीं है। गलती हुई है लेकिन उसको हम यहाँ हेडक्वार्टर से नहीं सही कर सकते क्योंकि हमारे पास ऐसा कोई डाटा उपलब्ध नहीं है। और उसका सेवेंथ CPC से टेबल सेवन एंड एट में उससे कोई उसका मतलब है नहीं। एंड यहाँ पर माना है कि जो एक्स ग्रुप डिवाइडेड किया गया है प्री एंड पोस्ट वाला, तो ऐसा कोई यहाँ पर एक्सप्रेशन नहीं है कि मतलब कि इस टेबल के अनुसार उसमें डिक्टेशन नहीं है। अ, अब यहाँ पर जो, यहाँ पर जो ग्रुप बना है एक्स पे जो है, वो यहाँ पर जो pension का रिवीजन हुआ है, है तो वो प्री एंड पोस्ट वो रिटायर्ड के अनुसार यहाँ पर बनाया गया है। तो the issue has been identify as the anomaly been taken up the mode for the regulation. अब इसके लिए अगर ये गलती है तो यहाँ पर जो मोड है वो उसको रिसॉल्व करेगा। तो यहाँ पर ये इन्होंने कहा है removal of the classification between regular and honorary ranks. तो उन्होंने कहा है कि इसके जवाब में उन्होंने मांग क्वेश्चन किया है कि इसको रिमूव करो। तो उन्होंने कहा है कि भाई ये जो परेशानी है <coughs> वो कभी-कभी क्या होता है कि जब retirement के केस में होता है, चाहे honorary havildar in the army, तो ये इस स्टेज की बात नहीं है कि यहाँ पर इसको हम लोग इसको कर सकें। ये टू रैंक होती हैं, ये समटाइम्स कभी-कभी वहाँ पे आर्मी में रहते हुए हो जाता है, कभी-कभी ये granted even the after retirement like in the case of honorary havildar in the army, ठीक है ना। तो इन, इसके लिए भी इन्होंने मना कर दिया। अब यहाँ पर disparity in the multiplication factor, तो फिटमेंट फैक्टर में उन्होंने कहा है कि ये जो गलत तुम जिसको विसंगति बता रहे हो आ, ये ये जो है revision pay as well pension in the same proportion तो ये जो फिटमेंट फैक्टर है यहाँ पर ऐसी कोई इसमें गलती नहीं है ये। मतलब आप जो कह रहे हैं कि मतलब इसको हटा दो मतलब इसको सही करो तो वो कह रहे हैं कि ये जो है फिटमेंट फैक्टर बराबर नहीं हो सकता ऑफिसर का और यहाँ पर एक जे सी यूज़ या ओ आस के लिए। तो अब इसमें अगर कुछ भी कोई भी अगर सही कर सकता है तो यहाँ पर the same was considered the approved by the cabinet. It is felt that there is no rationale in the taking up issue and the knowledge. ये कोई यहाँ पर गलती विसंगति नहीं है। फिर यहाँ पर इन्होंने बताया है कि enhancement equalisation of the MSP, तो उन्होंने बताया कि भाई जो msp है उसको बराबर करो। तो उन्होंने msp के फैक्टर पे कहा है कि यहाँ पर जो ये जो आपका जो सेवन्थ सीपीसी या OROP-2 बना है या मिला है तो उसमें क्या है कि इसमें ये जो आपका फिटमेंट फैक्टर और M C, MSP दोनों ही शामिल किए गए हैं। ऐसा नहीं है कि इनके बिना यहाँ पर OROP-2 बन गया है, टेबल जनरेट हो गई हैं। तो ये पे कमीशन का मैटर है, तो आप उसको वहाँ पर सुलझाइए, ऐसा उसमें कुछ कोई कमी है नहीं। तो कुल मिला के यहाँ पर मतलब कोई भी ऐसा एक ठोस या कहना चाहिए संतुष्टिजनक कोई जवाब ऐसा मिला नहीं है, सब बातें गोल मटोल की गई हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर बताएँ। मैं आपसे अगली video में फिर ज़रूर मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, वंदे मातरम।